Welcome to my channel Kaimsstudy. आज के video में हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, analysis and interpretation of financial statement. ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, ठीक है, इसका आ, हम क्यों बनाते हैं और प्लस ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट कौन सी होती है। ठीक है, देखिए सबसे पहले इसका मीनिंग। फाइनेंशियल स्टेटमेंट वो स्टेटमेंट्स होते हैं, इनके वो डॉक्यूमेंट, वो अकाउंट होते हैं जिनकी हेल्प से हम किसी एक पर्टिकुलर बिजनेस के फाइनेंशियल पोजीशन की हमें उसके बारे में पता लग सकता है, ठीक है, कि वो जो पर्टिकुलर बिजनेस है उसकी जो फाइनेंशियल पोजीशन है वो अच्छी है कि नहीं है। ठीक है, तो ये बात है। सेकंड है कि ये कौन सी होती है। ठीक है, मीनिंग तो हो गया फर्स्ट। सेकंड है कि कौन कौन सी हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है। फर्स्ट होती है आपकी balancesheet, इससे क्या पता लगता है हमें एसेट एंड लाइबिलिटीज एक्सेट्रा, ये सभी चीज़ें। ठीक है, नेक्स्ट क्या आपको होता है आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, उसके बाद statement of profit and loss appropriation account, and last है अपना कैश फ्लो स्टेटमेंट। ये सभी क्या है, ये सभी क्या होती है, एक ऐसी स्टेटमेंट है, ऐसी अकाउंट है, ठीक है, जिनकी हेल्प से आप अपने किसी भी बिजनेस का, ठीक है, किसी पर्टिकुलर ईयर या किसी पर्टिकुलर टाइम में अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को पता लग पता लगा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है analysis and interpretation of financial statement. ठीक है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मीनिंग क्लियर है, ठीक है, कैसी होती है ये भी हमें पता लग गया है। अब देखते हैं एनालिसिस और इंटरप्रिटेशन का मतलब क्या होता है। अब देखिए, एनालिसिस का मतलब और एनालिसिस और इंटरप्रिटेशन का मतलब होता है कि आपने जो आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, जो भी आपकी balancesheet है, प्रॉफिट एंड लॉस एक्सेट्रा, जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, उनको आपने अच्छे से उनकी जांच पड़ताल करनी है, ठीक है, और अच्छे से उनको इंस्पेक्ट करना है ताकि आपको एक पर्टिकुलर फर्म की, एक पर्टिकुलर बिजनेस का जो फाइनेंशियल पोजीशन है वो पता लग सके। तो आज के चैप्टर में इन्हीं सब हम फाइनेंशियल पोजीशन को कैसे एनालाइज करते हैं, ठीक है, कैसे हम एक पर्टिकुलर फर्म की फाइनेंशियल पोजीशन या फाइनेंशियल स्टेटमेंट को पता लगाते हैं, ठीक है, ये सब हम इस चैप्टर में सीखेंगे। सबसे पहले देखिए कि आपके जो टूल्स हैं, ठीक है, जो आपके टेक्निक्स हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट को पता लगाने के, एनालिसिस करने के, वो काफ़ी हैं। फर्स्ट है comparative, then common size, then trend है, उसके बाद फंड फ्लो है, cash flow, then ratio analysis. ठीक है, ये तीनों, ठीक है, common size, comparative size, common comparative and trend analysis, ठीक है, ये तीनों हम करेंगे इस चैप्टर में। उसके बाद ये जो है, ठीक है, जो बची हुई तीन है, ये सभी अलग अलग चैप्टर्स है। फंड फ्लो एक चैप्टर है, कैश फ्लो एक चैप्टर है एंड रेशियो एनालिसिस एक चैप्टर है, ये हम अलग से डिस्कस करेंगे। तो आज के चैप्टर में सीखेंगे comparative, common and trend analysis, ठीक है, और आज की video में हम सीखेंगे सिर्फ कंपैरेटिव एनालिसिस। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले इसका मीनिंग। एक चीज़ आपने याद रखनी है कि ये जो होता है आपका कंपैरेटिव एनालिसिस, इसमें क्या गिवन होता है आपको, एक बिजनेस की इन्फॉर्मेशन गिवन होती है, ठीक है, एक बिजनेस की इन्फो गिवन होती है आपकी इन्फॉर्मेशन, बट वो इन्फॉर्मेशन कित, कितने साल की गिवन होती है, more than two years, minimum two year two years, ठीक है, आपको एटलीस्ट, ठीक है, कम से कम दो साल की इन्फॉर्मेशन गिवन होती है। क्यों? ताकि आप पता लगा सके कि आपका जो बिजनेस है, ठीक है, पर्टिकुलर बिजनेस है, उसकी कितनी ग्रोथ हुई है, उसकी कितना चेंज आया फाइनेंशियल पोजीशन में एक साल से लेकर अगले साल तक। ठीक है, जैसे कि आपका एटीन नाइनटीन में, ठीक है, आपकी सेल थी फाइव लाख, नाइनटीन ट्वेंटी में ये क्या होगी आपकी टेन लाख, ठीक है, चेंज आ गया। ठीक है, इसमें बस यही चीज़ है आपने याद रखनी कि बिजनेस एक ही होता है। ठीक है, आपने बिजनेस आपको अलग अलग नहीं गिवन, बस आपको एक ही बिजनेस के अलग अलग साल गिवन होते हैं।
एंड वैसे भी नेम से क्लियर है, कंपैरेटिव, कंपैरेटिव का मतलब होता है आपस में, ठीक है, कंपैरिजन करना हमने, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट हम देखते हैं इसका फॉर्मूला, सॉरी फॉर्मेट। फॉर्मेट में क्या है, सबसे पहले कॉलम कॉलम कौन सा बनेगा, पर्टिकुलर का, ठीक है, जिसमें आप क्या लिखेंगे, स्टार्टिंग आप स्टार्टिंग आपकी किस हेड से होगी, एसेट्स की हेड से, ठीक है, कि आपने सबसे पहले लिखने हैं उसमें एसेट्स, और एसेट आप जैसे कि आपको पता है अलग अलग टाइप्स होती हैं, ठीक है, तो आपने वही टाइप लिखनी है। एंड ये कोई फिक्स नहीं है कि आपने पहले फिक्स एसेट ही लिखना है, ठीक है, आप कोई भी आप कोई भी टाइप पहले लिख सकते हो। जैसे यहाँ उन्होंने क्या लिखा है, फिक्स एसेट पहले, इन्वेस्टमेंट आपकी बाद में, एंड करंट एसेट आपकी उसके नीचे, ठीक है। Then in तीनों को प्लस किया, ये क्या आपका आ गया टोटल एसेट्स, ठीक है। अब देखिए एसेट्स के बाद क्या आती है आपकी लाइबिलिटीज़, ठीक है। अगेन ये भी कोई फिक्स नहीं है कि आपकी लाइबिलिटीज़ की जो आइटम्स है वो आपने कैसे लिखनी है, ठीक है, आप इसे भी अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि शेयर कैपिटल आप नीचे लिख सकते हैं, ये करंट लाइबिलिटी ऊपर लिख सकते हैं, तो ये कोई फिक्स नहीं है। शेयर कैपिटल, ठीक है, लिखी अपनी लाइबिलिटी में शेयर कैपिटल आती है, रिजर्व एंड सरप्लस आता है, रिजर्व एंड सरप्लस में कि रिजर्व सेविंग्स, सरप्लस मतलब कोई आपका प्रॉफिट, लॉन्ग टर्म लोन, ठीक है, आपने लिया किसी से वो भी यहाँ आएगा, करंट लाइबिलिटी वो भी यहाँ आएगी, ठीक है। एंड लास्ट में क्या स्टेप है, टोटल लाइबिलिटीज़, ठीक है, क्योंकि जैसा कि आपको पता है balancesheet है, तो balancesheet में एसेट और लाइबिलिटीज़ दोनों ही आती हैं। तो एक चीज़ आपने याद रखनी है कि जो आपने प्लस टू में balancesheet की थी, ठीक है, प्लस टू में वो क्या थी आपकी, सॉरी प्लस वन में जो आपने balancesheet की थी वो थी आपकी ऐसे लाइबिलिटीज़ इस साइड एंड आपकी थी एसेट इस साइड, ठीक है। उसके बाद आपने प्लस टू में balancesheet की थी, उसका अगेन फॉर्मेट चेंज हो गया था, क्योंकि कंपनी एक्ट के आने के अकॉर्डिंग उसका फॉर्मेट चेंज कर दिया। उसके अकॉर्डिंग क्या कहते हैं, पहले लाइबिलिटीज़ आनी है, अब उसके बाद क्या आनी, एसेट्स आनी है। अब हम कर रहे हैं bcom की, bcom में करते हैं हम common size comparative size analysis को। इसका भी कहते हैं चेंज हुआ है, क्यों चेंज हुआ है, देखो कहते हैं कि आपने comparativesizebalancesheet में, ठीक है, सबसे पहले क्या लिखना है, एसेट्स लिखनी है एंड उसके बाद क्या लिखनी है, लाइबिलिटीज़, ठीक है। और इस चीज़ में आप कोई भी चीज़ फिक्स नहीं है, ठीक है, आप जैसे भी अपनी एसेट्स की अपने आइटम्स को चेंज कर सकते हैं और लाइबिलिटीज़ की भी, ठीक है। उसके बाद आपको दो साल के डाटा गिवन होंगे, एक होगा आपका प्रीवियस ईयर पिछला साल, एक होगा आपका करंट ईयर। करंट ईयर मतलब कि जो साल अभी आपका चल रहा है, जैसे कि आप, अभी आपका कौन सा साल है, नाइनटीन ट्वेंटी, इसके पहले वाला साल कौन सा एटीन नाइनटी, ठीक है। इतना चीज़ आपको गिवन होगी, ठीक है। इसके बाद आपने क्या बनाना है, इन दोनों की हेल्प से absolute change and percentage change, ठीक है। आपने क्या देखना है कि जो मेरा previous year P Y and जो मेरा करंट ईयर है, ठीक है, इन दोनों में कितना चेंज आया है। तो इन दोनों में जो आपने चेंज निकालना है वो आपने निकालना दो टाइप में, एक होता है एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट का मतलब होता है in the form of money, ठीक है, कि आपने पैसे की अमाउंट में देखना है कि कितना चेंज आया है। एंड नेक्स्ट होता है in the form of percentage, कि आपने वही चेंज निकालना है बट परसेंटेज में निकालना है, ठीक है। अब देखिए इसका फॉर्मूला क्या होता है कि current year minus previous year, ठीक है, जो इस जो आपका करंट ईयर है, ठीक है, इस साल की अमाउंट में से आपने अपने पिछले साल की अमाउंट को माइनस करना है, ठीक है। अगर कॉलम वाइज देखूँ तो ये फर्स्ट कॉलम है, ये सेकंड एंड ये थ्री, ठीक है। तो थर्ड कॉलम का आंसर कैसे निकलता है, second column minus first column, ठीक है। बच्चे यही में कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या है एब्सोल्यूट चेंज का, कि आपने करंट ईयर को, ठीक है, माइनस करना है प्रीवियस ईयर के साथ, ठीक है।
ऐसे आपको पता लग जाएगा कि आपका कितना चेंज आया है पैसे में, ठीक है, कितनी अमाउंट में आपको चेंज आया है in the form of money. Next कहते हैं अगर इसी चेंज को हम निकालें परसेंटेज में तो उसका फॉर्मूला क्या होगा, जो आपका एब्सोल्यूट चेंज आया, ठीक है, उसको हम डिवाइड करेंगे प्रीवियस के अपना जो बेस के साथ मल्टीप्लाई हंड्रेड। ये है आपका सेकंड फॉर्मूला परसेंटेज चेंज का, कि जो आपका थर्ड कॉलम, ठीक है, आया है, third column divide by first column multiply hundred, ठीक है। ये ये कॉलम वाइज है, ये है आपके फॉर्मूले वाइज कि absolute change multiply divide by previous year जो कि आपका बेस होता है मल्टीप्लाई हंड्रेड। नेक्स्ट इसको बताती हूँ, नेक्स्ट हम देखते हैं इसका न्यूमेरिकल, ठीक है। आपको क्या गिवन है, from the following are the summarised balance sheet of a Mura Black limited company, prepare common size sorry prepare comparative balance sheet, ठीक है। आपको कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन है, उसके अकॉर्डिंग आपने क्या इसके बनानी है, कंपैरेटिव balancesheet बनानी है, ठीक है। तो आपको अलग अलग आइटम्स गिवन है, अलग अलग आइटम्स ठीक है गिवन है, दो साल की आइटम्स गिवन है, इस साइड के लाइबिलिटीज गिवन है, इस साइड के गिवन है आपको एसेट्स। सबसे पहले हम हेडिंग लिखेंगे इन दी कैपिटल लेटर में कंपैरेटिव balancesheet, ठीक है। उसके बाद हम फर्स्ट कॉलम बनेगा हमारा पर्टिकुलर्स का। वैसे यहाँ पर्टिकुलर्स आप नहीं रहने भी सकते हैं, ठीक है, कि आप नहीं भी लिख सकेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि पर्टिकुलर्स balancesheet में बहुत कम है कि लिखते हैं, ठीक है। सो फर्स्ट पर्टिकुलर, सेकंड हम सबसे पहले हम क्या लिखना है, हमने अपना प्रीवियस ईयर, ठीक है, प्रीवियस ईयर को पहले लिखना है, उसके बाद हमने क्या लिखना है करंट ईयर, ठीक है। उसके बाद आपका ये दो कॉलम एक्स्ट्रा बनेंगे। एब्सोल्यूट चेंज जिसका फॉर्मूला क्या था कि करंट ईयर में से माइनस करना है मैंने प्रीवियस ईयर, ठीक है। एंड परसेंटेज चेंज का फॉर्मूला क्या था, absolute change divide by previous year multiply hundred, ठीक है। सभी के फॉर्मूले लिख ली। उसके बाद देखिए हमारा प्रीवियस ईयर कितना टू थाउजेंड ट्वेल्व, करंट कितना टू थाउजेंड थर्टीन, ठीक है। उसके बाद जो भी हमें गिवन है अपनी एसेट्स उनको मैंने लिखा, ठीक है, ये लिख दिया, ये भी एंड ये भी, ठीक है। दोनों एसेट को लिखने के बाद नेक्स्ट टोटल है दोनों का, वो भी मैं लिखूंगी, ठीक है। सबसे पहले मतलब मैंने ये दो कॉलम बनाने, ठीक है, ये वाले दो, ठीक है। अब देखिए एसेट के टोटल भी लिख लिया, आइटम्स भी लिख लिए। नेक्स्ट अब क्या बचा, लाइबिलिटीज़ की हेडिंग। लाइबिलिटीज़ की हेडिंग लिख के, ठीक है। फर्स्ट मैं क्या लिखूंगी अपनी शेयर कैपिटल सेवन फिफ्टी फिर नाइन नाइन लाख।
हो गया, ठीक है, हो गई है। हाँ जी।
उसके बाद आपको given reserve and surplus one fifty and two twenty five. उसके बाद आपको लोन्स गिवन है four twenty and three lakh. Last में आपको गिवन है current liability five eighty five and five fifty five, क्योंकि जो आपको गिवन है सिंपल आपने बस कॉपी पेस्ट करना और कुछ नहीं करना। उसके बाद टोटल वो भी आपको गिवन है कि वो भी आपने सेम के सेम लिख देना, ठीक है। उसके बाद आपके बनेंगे ये दो कॉलम एक्स्ट्रा। अब देखिए आपकी करंट ईयर में लाइबिलिटी कितनी थी, one lakh sorry eleven lakh fifty five thousand. इसको अब मैं जब माइनस करूँगी मैं twelve thousand twelve lakh forty five thousand में से, तो ये कितना आएगा नाइन्टी थाउजेंड माइनस में आया, तो इसको मैं कहाँ लिखूँगी ब्रैकेट में, ठीक है। नेक्स्ट मेरा eighty eight lakh twenty five thousand minus six lakh, ये क्या आ गया one lakh seventy five thousand. Sorry ये हमने अमाउंट गलत कर दी, eight lakh twenty five thousand minus six lakh sixty six thousand.
सिक्स लाख सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। तो आपकी अमाउंट कितनी आएगी, one lakh sixty five thousand की, इतना चेंज है। देखिए ऐसे भी आप देख सकते हैं कि आपकी जो एसेट्स थी, ठीक है, टू थाउजेंड थर्टीन में कितनी थी, इलेवन लाख समथिंग थी, ठीक है। और आपकी कहते हैं पिछले साल हमारी एसेट कितनी थी, वो थी ट्वेल्व लाख। It means ये क्या हुआ है, पिछले साल से कम होगी, that is answer क्या आ गया माइनस में, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें कि आपकी जो एसेट थी करंट एसेट वो अब थी एट लाख समथिंग एंड पिछले पिछले साल कितने थे six lakh something, but it means पिछले के कंपैरिजन क्या हुई है, वो इंक्रीज हुई है, तो ये आंसर आया पॉजिटिव में, ठीक है। ये करने के बाद नेक्स्ट मैं ये जो चीज़ है, ठीक है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड, अब इससे मैं निकालूंगी। देखिए one lakh sixty five thousand minus का नाइन्टी थाउजेंड, ये क्या आ रहा है आपका पॉजिटिव में सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। ये भी हो गया। आप इसे ऐसे भी निकाल सकते हैं, nineteen lakh eighty thousand minus nineteen lakh five thousand seventy five thousand, ठीक है। It means अगर आप यहाँ से सॉल्व करेंगे तो भी आपका सेम आएगा और यहाँ से आप सॉल्व करेंगे तो भी आपका सेम आएगा, ठीक है। यही आपकी पहचान होती है कि आपकी कंपैरेटिव balancesheet सही है कि नहीं है। उसके बाद अगर इसके मैं निकालूँ परसेंटेज चेंज, अब देखिए कहते हैं टोटल मेरा चेंज आया नाइन्टी थाउजेंड का, ठीक है, नब्बे हज़ार मेरा चेंज आया फिक्स एसेट में। अब ये चेंज को जो है इसका बेस क्या है, इसका बेस है twelve lakh forty five thousand, ठीक है। तो मैं नाइन्टी थाउजेंड को डिवाइड करूँगी twelve lakh forty five thousand से एंड मल्टीप्लाई करूँगी हंड्रेड के साथ, तो ये आपका आ गया सेवन पॉइंट टू थ्री और टू टू, ठीक है। तो ये चीज़ें लिख दी, ठीक है। चेंज माइनस में है तो परसेंटेज भी माइनस में होगी। उसके बाद next one lakh sixty five thousand divide by six lakh sixty thousand multiply hundred, ये है आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। अगेन इसका भी टोटल जब मैं निकालूंगी तो यहाँ इधर से चेंज देखूंगी, ठीक है। देखिए twenty five minus seven point two three, ये क्या change one seventeen point something है। तो यहीं से आपको हिंट मिलता है, ठीक है, कि आपने जो लेना है अपनी टोटल चेंज करके जो टोटल एसेट का जितना भी आपने चेंज लेना है, जितना आपने परसेंटेज लेनी है, ठीक है, वो वो आपने कैसे लेनी है, अपनी इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग लेनी है। देखिए जैसे कि आपका चेंज कितना था सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है, दोनों एसेट में सेवेंटी फाइव थाउजेंड का चेंज था। इसको मैं डिवाइड करूँगी अगेन अपने प्रीवियस ईयर के एसेट के साथ, तो divide by one nineteen lakh five thousand multiply hundred, ये आपका है थ्री पॉइंट नाइन फोर, ठीक है। तो ये है आपका आंसर। उसके बाद सेम मैं करूँगी अपनी लाइबिलिटीज़ के साथ, ठीक है। आपकी लाइबिलिटीज़ इस साल थी नाइन लाख, पहले थी सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो चेंज कितना है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का, ठीक है, इतना चेंज है। अगर इसकी मैं परसेंटेज निकालूँ तो one fifty divide by seven lakh fifty fifty thousand multiply two multiply hundred, तो ये क्या आएगा आपका ट्वेंटी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि आपका जो रिजर्व है, ठीक है, वो इस साल कितना था two lakh twenty five thousand and पिछले साल कितना था वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। इसको जो माइनस किया तो चेंज कितना है सेवेंटी फाइव थाउजेंड में। एंड जब मैं इसकी परसेंटेज निकालूँ तो seventy five divide by one fifty multiply hundred, ये क्या है आपका फिफ्टी, ठीक है। ऐसे मैं इन दोनों को भी निकाल लूँगी, ठीक है। अब देखिए अगेन मेन काम है आपका लास्ट का, ठीक है। अब देखिए दोनों की अमाउंट तो सेम है, ठीक है, क्योंकि बैलेंस शीट आपको पता है total asset is equal total liability, ठीक है। तो जितना चेंज यहाँ होगा उतना ही चेंज यहाँ होगा, जितना परसेंटेज यहाँ होगा उतनी परसेंटेज यहाँ होगी, ठीक है। तो ये आपकी बैलेंस शीट की पहचान कि आपकी एसेट हमेशा इक्वल होनी चाहिए लाइबिलिटीज़ के इक्वल, ठीक है।